akhilesh yadav ने बाकायदा यानी समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav ने अपने एक्स हैंडल पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के साथ चल रही बातचीत के दौरान ये लिख दिया कि 11 सीटों पर सुखद समझौता अब आगे होगा। वहीं कांग्रेस के उत्तर प्रदेश के कई नेताओं ने ये कहा कि अभी बातचीत चल रही है, 11 सीटें नहीं, अभी और भी सीटों पर बातचीत होगी। जो रार कहीं ना कहीं जो खाई जो थी वो पटती नजर आ रही थी, उसमें फिर से दरार पड़ती नजर आ रही है। बातचीत करने के लिए हमारे साथ SBSP प्रमुख ओम प्रकाश राजभर जी हैं, उनसे बात करेंगे। राजभर जी, akhilesh yadav और कांग्रेस के बीच सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय होता जा रहा था। दोनों नेताओं के सुर भी थोड़े धीमे पड़ गए थे, जैसे एक दूसरे को पहले कुछ कुछ कहते हुए नजर आए। और अब कल akhilesh yadav ने सोशल मीडिया पर यह कहा कि 11 सीटों पर बात शुरू हो गई है। कांग्रेस कह रही है कि 15 सीटें मांगी जा रही थी, akhilesh yadav ने अपनी तरफ से 11 सीटों की बात कह दी।
देखिए, जब से आ, ममता जी ने कहा है कि हम बंगाल में कांग्रेस से समझौता नहीं करेंगे, नीतीश जी इंडिया गठबंधन से अलग होने के ऐलान कर चुके हैं, एक तरह से अब औपचारिकता हो रही है, तो akhilesh जी भी जल्दी अलग होना चाहते हैं कांग्रेस से, क्योंकि मैं बहुत पहले कह चुका हूं कि विपक्षियों ने ठाना है 24 में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है, तो कांग्रेस के साथ रह करके तो मदद नहीं कर सकते, तो अलग रह करके हट करके सहयोग करने के लिए आतुर हैं। क्योंकि मैं बार-बार कहता हूं कि ये दिन में तो भाजपा के खिलाफ लोग बोलते हैं, रात को गुलदस्ता लेकर के मोदी जी योगी जी के शरणम गच्छामि रहते हैं, उसी की कड़ी है। कल ही मैंने कहा था, जब पहली बार जब मैंने आया टीवी पे देखा, तो मैंने यही बात कहा था कि राजा को पता नहीं मुसहर बन बांट लिए। तो akhilesh जी के विषय में मैं क्या कहूं, akhilesh जी खुद चाहते हैं कि हमको भी गठबंधन से दूर कर दिया जाए ताकि हम अकेले लड़ें और भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचा सके।
बिहार में जिस तरह की राजनीति पलटी, कहा जाए कि दोबारा से यू टर्न ले लिया है। एक तरफ नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री कैंडिडेट इंडिया गठबंधन में ये भी चर्चाएं चली थी, और आज वही नीतीश कुमार एनडीए के साथ मिलकर सरकार बना रहे हैं, इस्तीफा दिया देने जा रहे हैं, फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे आज शाम को। इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ akhilesh जी का है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, जब मैं akhilesh जी के साथ था तो उस समय नीतीश जी ने बीजेपी छोड़ी थी, तो मैंने akhilesh जी से कहा कि यदि मोर्चा बनाना चाहते हो तो चलो हम और आप तेजस्वी मिलकर के नीतीश जी से बात किया जाए और एक मोर्चा शुरू हो, एक रैली बनारस या उत्तर प्रदेश के किसी जिले में एक रैली किया जाए और नीतीश जी को ही हम लोग नेता बना दिया जाए, तो जितने और विपक्ष के लोग होंगे आएंगे, इसी में गोल बनती जाएगी, मिल, मिलते रहें लोगों से। तो akhilesh जी ने कहा कि नहीं नहीं, ये सब कुछ नहीं, 24 में मोदी जी आएंगे, कुछ करने की जरूरत नहीं है।
आपसे कहा था ये बात।
100% कहा था, सामने बैठा दीजिए, उनके सामने कहें हम।
तो उसी समय मैं समझ गया कि इनकी मंशा और नीयत क्या है। तो नीतीश जी गए हैं, Akhilesh जी बैठक में अगर प्रस्ताव दे दिए होते कि ये प्रधानमंत्री का चेहरा होते रहेंगे तो आज काहे को जाते? जब इधर नहीं मिला तो कम से कम उधर बचा रहे। तो वो अपना, अपनी पार्टी, अपना पद और आगामी लोकसभा में सांसद, केंद्र में सरकार बनी तो उसमें सहभागिता, इस सारी चीजों पर अध्ययन करके नीतीश जी कहें कि इधर सही है <laughs> तो उधर चल दिए।
बिल्कुल, हमारे साथ ओम प्रकाश राजभर जी थे, बता रहे थे कि akhilesh yadav से उनकी बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि 2024 में मोदी जी आ रहे हैं और ये जो बिहार में अब खेला होबे दिख रहा है उसके पीछे भी कहीं ना कहीं akhilesh yadav हैं। कैमरामैन दीपक के साथ अभिषेक सिंह, इंडिया न्यूज़, लखनऊ।